Hello everyone, I welcome you all to my channel Diamond Educare. So मैं काफ़ी दिनों बाद वीडियो अपलोड कर रही हूँ। So today my topic is bees and wasp sting. अगर हम जनरली बात करें तो अगर आपको कोई नुकसान पहुंचा रहा है, जस्ट लाइक आप मान लो आपको कोई पत्थर फेंक रहा है, तो आप ये तो कहोगे नहीं ना हाँ भैया लो और पत्थर मारो। आप कोई ना कोई स्टेप लोगे, खुद को प्रोटेक्ट करना चाहोगे। जस्ट लाइक कुछ जीव ऐसे होते हैं जो अपने आप को बचाने के लिए स्टिंग का प्रयोग करते हैं। बहुत सारे जीव ऐसे होते हैं जो अपने स्टिंग का प्रयोग कई बार कर सकते हैं, यानी वो एक से अधिक बार किसी को भी डंक मार सकते हैं, जबकि हनी BEES जो होती हैं वो ऐसा नहीं कर सकती हैं, वो एक ही बार डंक मार सकती हैं। जो फैमिलियर हनी BEES होती हैं Apis mellifera, that always remain in colonies, and ये अटैक तभी करती हैं जब आप इसके छत्ते, हाइव्स या फिर कॉलोनीज़ को डिस्टर्ब करते हो। जो डंक मारने वाले जीव हैं उनकी संख्या जो है वो 750 से भी ज़्यादा है। हनी BEES को हम अपने घर के आसपास या किसी बगीचे में इनके छत्ते आसानी से पा सकते हैं। हालांकि इन छत्तों से प्राप्त जो हनी होता है वो बहुत ही यूज़फुल होता है। हनी की बेनिफिट्स आप तो जानते ही होंगे, लेकिन जो इनके स्टिंग होते हैं वो तो भैया अच्छे अच्छे लोगों की तबीयत ख़राब कर देते हैं। एंड, uh, WASP यानी ततैया की बात करें तो ये एक प्रकार का कीट होता है and it is yellow in colour. Morphology की बात करें तो जो Honeybee होता है ये इसी की तरह दिखता है। Wasp ज़्यादातर लोगों के घरों में मंडराते रहते हैं और वहीं दीवारों पर छत्ता बना लेते हैं। इनका जो स्टिंग होता है वो पीछे की तरफ होता है। अगर ऑर्डर की बात करें तो honey bees and wasp belong to order Hymenoptera. Honey bees का डंक सिरेटेड होने के कारण अपने एनिमी के शरीर में इंटर तो आसानी से कर जाता है, परंतु निकल नहीं पाता है। स्टिंग को निकालने की कोशिश में जो Honeybee के शरीर का जो पिछला हिस्सा होता है वो टूट जाता है, वह स्टिंग के साथ एनिमी के स्किन में ही रह जाता है और वो डंक को निकालने का प्रयास करते रहती है और बट वो निकल नहीं पाता है, जिसकी वजह से वो मर जाती है। मरती क्यों है? क्योंकि उसके डंक से ही उसका डाइजेस्टिव सिस्टम जुड़ा होता है। इसलिए अगर आपको मधुमक्खी काटे तो आप सबसे पहले क्या करोगे, उसके स्टिंगर अगर छूट गया है तो उसे निकाल दें, क्योंकि अगर आप स्टिंगर नहीं निकालोगे तो विनम जो है अंदर और स्प्रेड होते जाएगा और जिससे आपको और प्रॉब्लम होगी और पेनफुल होगा। अगर हम WASP की बात करें तो इसका डंक जो होता है फिलीफॉर्म यानी स्मूथ होने के कारण खींचने पर आसानी से बाहर आ जाता है, तो वो डंक मारने के बाद मरती नहीं है। अगर हम इनके विनम की बात करें तो its venom contains firstly low molecular weight compound like example serotonin, histamine, acetylcholine and the kinins. Polypeptide toxins also present in venom of honey bees that contain melittin which damages cell membrane, also histamine from mast cell degranulations, apantein that neurotoxin and, uh, some anti-inflammatory substances. Uh, it also contains some enzymes like example hyaluronidase and the phospholipases which allow spread of this venom.
क्लिनिकल फीचर की बात करें तो इंस्टेंट पेन होता है at the site of sting that is sharp, burning and the usually last a few seconds. Swell कर जाता है, रेड मार्किंग हो जाती है that can be itchy and the painful. Swollen and red hives और welts that may peak at around 48 hours after the sting and last for up to the 1 week. Most common reactions that is localized pain, redness, swelling, some severe allergic reactions to stings that are known as anaphylactic reactions that may be life-threatening. जो Treatment होता है लोकल रिएक्शन के लिए वो इन्वॉल्व करता है उस पोर्शन को हम क्लीन करते हैं, देन रिमूव करते हैं जो स्टिंगिंग अपरेटस होता है, देन अप्लाई करते हैं आइस पैक, समटाइम्स हम टूथपेस्ट भी अप्लाई करते हैं, हाइड्रोकॉर्टिसोन क्रीम भी अप्लाई करते हैं ताकि वहाँ पेन ना हो, Redness ना हो, Swelling ना हो। सिम्टम्स की बात करें तो Swelling ऑफ द माउथ और throat, wheezing, shortness of breath, nausea, vomiting, chest pain, fainting etcetera. Most important part of dealing with bee and wasp sting is that you remove the stinger so that less of the venom goes into the body. सबसे मेन बात ये होता है कि जब आपको जैसे कोई Honeybee या फिर Wasp अगर आपको डंक मारता है तो आप सबसे पहले उसकी स्टिंग को निकालने की कोशिश करो, बिकॉज कि अगर स्टिंग अगर वहीं फंसा हुआ है तो वो क्या करेगा, वो स्किन के अंदर जाएगा और वीनम उतना ही स्प्रेड होता जाएगा, जिससे कि और वो पेन होगा और एलर्जिक रिएक्शंस कॉज करेगा, Swelling होगी। तो सबसे पहले हम क्या, हमें क्या करना चाहिए कि जो स्टिंग है उसको हम जल्द, जितना जल्द हो सके उसे हम रिमूव कर सकें। So this is all about bees and wasp sting. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो then don't forget to like, share and subscribe my channel.